Hello everyone, welcome to our channel join MNS Academy. आज के वीडियो में हम mock test करने वाले हैं। ये mock test 150 क्वेश्चन वाला है। आप लोग हमें telegram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पे भी आपको mock test मिल जाते हैं क्विज के फॉर्म में, और आप लोग हमें Instagram पे भी ज्वाइन कर सकते हैं। 50 Questions english के। पहला क्वेश्चन है the study of ancient society. Ancient चीज़ों की जो स्टडी करते हैं उसको क्या बोलते हैं? हिस्ट्री, आर्कियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी या एटिमोलॉजी? तो उसको बोलते हैं हम आर्कियोलॉजी। नेक्स्ट है the government wing responsible for making rule. जो गवर्नमेंट विंग होता है, गवर्नमेंट में भी अलग अलग टाइप्स होते हैं, तो जो रूल बनाने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं उसको क्या बोलते हैं? जुडिशरी, लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव या कोर्ट। तो उनको हम क्या बोलते हैं? Legislature. Question number 3, a government by nobles. जो नॉबल लोग होते हैं, ठीक है, सोसाइटी के जो ऊपर के लोग जिनको बोलते हैं तो उनको नोबल्स बोलते हैं। तो उन लोगों के द्वारा अगर गवर्नमेंट चल रही हो तो उसको क्या बोलेंगे? डेमोक्रेसी, ब्यूरोक्रेसी, ऑटोक्रेसी, एरिस्टोक्रेसी या ऑटोक्रेसी। तो उसको बोलते हैं हम एरिस्टोक्रेसी। फोर्थ क्वेश्चन है a geometrical figure with 8 sides. ऐसे क्वेश्चंस भी आए हुए हैं, ठीक है। तो एक ज्योमेट्रिकल फिगर है जिसके 8 साइड्स हैं, पैरेललोग्राम, पेंटागन, हेक्सागन या ऑक्टागन। तो इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं ऑक्टागन, जिसके 8 साइड्स होते हैं। पैरेललोग्राम 4, पेंटा 5, हेक्सा 6। Question number 5, fear of confined space. छोटी सी जगह में अगर आप हो और वहाँ पे आपको घुटन सी हो रही है तो उसको डर लग रहा है उधर पे, तो उसको क्या बोलते हैं? क्लास्ट्रोफोबिया, पैकेटोफोबिया, एल्ट्रोफोबिया या एक्रोफोबिया। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए, क्लास्ट्रोफोबिया। अब ये स्पेलिंग करेक्शन के हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ये सिक्स्थ है, 4 वर्ड दिए हैं, वर्ड है टर्मिनेटेड और इसका आपको करेक्ट स्पेलिंग बताना है। तो इसमें इसलिए पहले से ही मार्क किया हुआ है, आगे के क्वेश्चन मार्क नहीं है। तो टर्मिनेटेड की करेक्ट स्पेलिंग ये होती है, ठीक है। ई नहीं आता यहाँ पे, आई आता है, ठीक है। तो कहीं पे आई दिया हुआ है, कहीं पे कुछ और वर्ड मिसिंग है, आपको स्पेलिंग अच्छे से याद करनी होगी क्योंकि 5 मार्क्स का स्पेलिंग करेक्शन आता ही है, फिक्स्ड है ये। 5 मार्क्स के सिनोनिम, 5 मार्क्स का एंटोनिम और 5 मार्क्स का स्पेलिंग करेक्शन, ये पक्का ही आएगा। अगला है फिजियोलॉजी, ठीक है, ये है वर्ड फिजियोलॉजी, इसकी अलग-अलग गलत स्पेलिंग्स दी हुई है, आपको करेक्ट फाइंड करनी होगी। नेक्स्ट है लाइसेंस, तो लाइसेंस की करेक्ट स्पेलिंग ये होती है L I C E N C E.
देखो यहाँ पे वैसे ही दिया है, एस लगा दिया यहाँ पे, तो कंफ्यूज होके गलत कर देते हैं काफ़ी लोग। नाइन्थ है एनकरेजिंग, काफ़ी इजी वर्ड है, ठीक है, एनकरेजिंग। और टेंथ है एनोनमस, ठीक है, एनोनमस। अब यहाँ से आंसर्स नहीं दिए हुए हैं तो आपको करना है मेरे साथ। Question number 11, Naman is afraid dash spider. तो ये फिल इन द ब्लैंक्स है on the based of prepositions. Option A है फ्रॉम, ऑप्शन बी है इन, ऑप्शन सी है अबाउट, ऑप्शन डी है ऑफ। सेंटेंस पढ़ो, अगर नहीं आ रहा तो एक एक वर्ड यहाँ पे पुट करके देखो, ठीक है, पुट करके देखो जिससे आपको सेंटेंस लग रहा है कि हाँ ये होना चाहिए, तो फिर वैसे बन जाते हैं। इंग्लिश का ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं होता अगर थोड़ा सा भी ध्यान दे के करोगे तो। देखो साइंस सबको ही पढ़ रहा होता है, आप अगर स्कोर करना है आपको और सबसे अलग करना है तो दो ही पार्ट है जो वो है इंग्लिश और जीके। यहीं पे आप कुछ अगर अच्छे से पढ़ोगे और ज़्यादा स्कोर करोगे तो ये आपकी रैंकिंग आएगी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑफ, ठीक है, Naman is afraid of spiders. Question number 12, I am worried dash the exam. In, about, on, off. तो एक एक पुट करके देखो, दोबारा पॉज करके ट्राई करो खुद से। I am worried in the exam तो नहीं हो सकता, I am worried about the exam, I am worry on the exam, I am worry of the exam. तो क्या होगा, अबाउट द एग्ज़ाम, मुझे एग्ज़ाम्स के लिए टेंशन हो रही है, ठीक है, एग्ज़ाम में बैठ के एग्ज़ाम के लिए तो टेंशन नहीं होगी, तो I am worried about the exam. Option B is correct. Question number 13, he look upset, I think he took the criticism dash hurt. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए, टू, अबाउट, इन या ऑफ। इसका करेक्ट आंसर है to. Next is question number 14, he confined dash me, about, in, on या ऑफ। इसका करेक्ट आंसर है option B in. Question number 15, they decided dash the grey sofa, about, on, in या ऑफ। इसका करेक्ट आंसर है ऑन, ठीक है। नेक्स्ट है the teacher set some homework dash the end of the lesson. Teacher ने कुछ होमवर्क दिया डैश जब लेसन ख़त्म हो गया उसके बाद, तो about the end of the lesson, in, on या एट।
तो इसका होगा at the end of the lesson. जब लेसन ख़त्म हो गया उसके बाद से टीचर ने कुछ होमवर्क दिया। नेक्स्ट है question number 17, we arrived dash the station an hour late. वो लोग स्टेशन पे कब आए? एक घंटे बाद। तो क्या होना चाहिए? अबाउट, इन, एट या ऑफ। तो we arrived at station an hour late. ठीक है, तो option C is the correct answer. Next is question number 18, green pepper is very rich dash vitamin C. Of, about, on, in. तो इसका करेक्ट आंसर है green pepper is very rich of vitamin C. Next question 19, he was embarrassed because everybody was laughing dash him. Very easy. On, in, at या अबाउट। तो इसका होगा at. Everybody was laughing at him. Question number 20, as dash me I will be happy to lend a hand. As in me, as for me, as about me या एज ऑफ मी। अगर आप डेली रीडिंग भी करते हो तो आपको ये सब क्वेश्चंस करने में ज़्यादा मुश्किल नहीं आएगी, ठीक है, क्योंकि सेंटेंस आप डेली डेली पढ़ रहे हो तो आपको पता है सेंटेंस फॉर्मेशन में बीच में कैसे वर्ड्स आने चाहिए। तो ये है as of me. Option D is correct. As of me I will be happy to lend a hand. Question number 21, अभी यहाँ पे आपको सिनोनिम्स बताने हैं, ठीक है। Which word best express the meaning of barbarian? Barbarian मतलब क्या होता है? अनकाइंड, इम्पोलाइट, अनलाइकनेस, अनसिविलाइज्ड। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, अनसिविलाइज्ड। नेक्स्ट है question number 22, which of the following word best express the meaning of haggle? Curse, impeach, ignore या बार्गेन। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, बार्गेन। नेक्स्ट है 23, choose the nearest meaning of taint. Taint word का नियरेस्ट मीनिंग आपको खोजना है। सॉइल, स्टेन, डर्ट या करप्ट। इसका करेक्ट आंसर है करप्ट, ठीक है, टेंट मतलब corrupt. I believe the unity of God, here unity means. Unity जो यहाँ पे वर्ड आया इसका क्या मतलब है? यूनिकनेस, वननेस, यूनिवर्सिटी या यूनिवर्सल।
तो यहाँ पे है वननेस, ठीक है, option B is correct. Question number 25, choose the word nearest to the meaning of conceal. Conceal word का सिनोनिम बताना है आपको। अनफोल्ड, रिवील, ओपन या डिस्कवर। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी रिवील। 25 क्वेश्चंस हो गए हैं और 25 बस बचे हैं, साथ में कर रहे हो तो मार्क्स नीचे मुझे कमेंट करके बताओगे, ठीक है। प्रैक्टिस करो, मैं करवा रही हूँ। आंसर मैंने इसलिए नहीं दिखाया क्योंकि आप लोग ही बोलते हो आंसर नहीं दिखाना, हम भी साथ में प्रैक्टिस करेंगे, तो मुझे अभी सबके नीचे मार्क्स चाहिए। नेक्स्ट है 26, find the most opposite meaning of subversion. अभी ये ऑपोजिट वर्ड्स आ गए, डिस्टेबलाइज, क्लैरिटी, कंप्लायंस या सैनिटी। इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी कंप्लायंस। इसमें भी ऑपोजिट बताना है, ऑपोजिट बताना है अंडर रीन का। अंडर रीन मतलब क्या होता है? Under wrap, without target, let loose या नो क्लाउट। तो इसका मीनिंग होता है अंडर रैप, लेकिन अभी हमें यहाँ पे ऑपोजिट पूछा है तो यहाँ पे होगा लेट लूज, ठीक है, उसके कंट्रोल में नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे भी आपको ऑपोजिट बताना है, मतलब एंटोनिम बताना है। एम्ब्रेस, एम्ब्रेस का एंटोनिम बताना है, डिसोबे, कॉन्ट्रडिक्ट, रिजेक्ट या ऑब्स्क्योर। एम्ब्रेस का ऑपोजिट होगा रिजेक्ट। एम्ब्रेस मतलब कुछ चीज़ को ले लेना, समा लेना, उसमें एक्सेप्ट कर लेना, इसका मीनिंग ये होगा, लेकिन ऑपोजिट पूछा है इसलिए reject. Option C is correct. Again यहाँ पे ऑपोजिट बताना है ओरिएंट का, डिसऑर्डर, फैक्ट, कंफर्म या कैजुअल। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए डिसऑर्डर। 30 है स्टेराइल, इसका आपको ऑपोजिट बताना है, शॉर्ट, वाइल्ड, कॉमन या फर्टाइल। वेरी इजी, इसका करेक्ट आंसर है फर्टाइल। जो फर्टाइल नहीं होते उन्हें हम स्टेराइल बोलते हैं। 31 by leaps and bounds, very fast, very slow, in detail, aimlessly. तो इसका करेक्ट आंसर है वेरी फास्ट। ये ईडियम है एक, ठीक है, ईडियम या फ्रेजेस यहाँ से अभी स्टार्ट हो चुके हैं। तो ये जो ईडियम है बाय लीप्स एंड बाउंड, इसका मतलब होता है बहुत ही जल्दी, वेरी फास्ट। नेक्स्ट है the end in smoke, to come to nothing, to gain an importance, to praise once, to reach target.
इसका करेक्ट आंसर है टू कम टू नथिंग, ठीक है, option A is the correct. Next है tie the knots, to get married, to get educated, to hit someone, to be turned away. Tie knots मतलब होता है, ये आपने सुना भी होगा, इसका मतलब होता है गेट मैरिड, ठीक है। 35 अप टू द मार्क, ये बहुत ही कॉमन ईडियम है, डे टू डे लाइफ में भी आपने इसको सुना होगा पक्का। Feel greatly, standard, extinguish, below standard. Up to mark का मतलब होता है standard. Option B is correct. Question number 36, आपको यहाँ पे अब दिया हुआ है, आपको इस सेंटेंस में से कहाँ गलती है वो बताना है, ठीक है। Once appointed by the president, the council of ministers as responsible to the house. अब ए ये वाला प-, पोर्शन है, बी ये वाला पोर्शन है, सी ये और डी ये। और अगर आपको लग रहा है इस पूरी सेंटेंस में कोई एरर नहीं है तो नो एरर, ठीक है। तो आपको जिस पे एरर लग रहा है वो आप बताओ, ए में, बी में, सी में या डी में। इसका करेक्ट आंसर है option C, which is this one, as responsible, ठीक है। क्या गलत है यहाँ पे? Change are to is because the subject council of minister is considered to be as unit. तो जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है उसको हम एज अ वन यूनिट लेते हैं, तो यहाँ पे, यहाँ पे इज रिस्पॉन्सिबल आना चाहिए, ठीक है। अगला है since 2 days I have not taken the breakfast but dinner. A, B, C या डी, कहाँ पे मिस्टेक है? Since 2 days I have not taken the breakfast but dinner. इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी। क्या करना है? Delete the before breakfast because before meal article is not used except for the particular purpose. Article the नहीं यूज होता है मील खाने से पहले, ठीक है। तो यहाँ पे द लगा है, द ब्रेकफास्ट नहीं होगा, इसलिए ये रॉन्ग हो गया। तो हमारा करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन सी। अगला है the bus ride to Lahore went smooth and so did the cricket match. अब इसमें कहाँ गलती लग रही है आपको, ए, बी, सी या डी में?
करेक्ट आंसर है option B, use went off to correct the error in phrasal verb. Went off means take place in a specific way. ठीक है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे वेंट ऑफ होना चाहिए, वेंट स्मूथली की जगह वेंट ऑफ स्मूथली। ठीक है, नेक्स्ट है 39, today all students of my class are invited to dinner given to bid farewell to the outgoing students. तो यहाँ पे कहाँ मिस्टेक है? Today all students of my class are invited to dinner given to bid farewell to the outgoing students. यहाँ पे गलती है ऑप्शन सी में, add a before dinner because it's a special dinner hosted for a special occasion. तो ये जो डिनर है स्पेशल डिनर है और स्पेशल ओकेजन पे होस्ट हो रहा है, तो ये पर्टिकुलर हो गया, तो यहाँ पे अ आएगा, इनवाइटेड टू अ डिनर। ठीक है, हम स्पेसिफिक किसी चीज़ की बात कर रहे हैं। Next is question number 40, only few customers can regularly to my shop. तो कहाँ गलती है? Only few customers come regularly to my shop. तो इसमें ऑप्शन ए में गलती है, change few to a few because few is most negative meaning but only is used before few. ठीक है, तो यहाँ पे फ्यू को चेंज करना है ओनली अ फ्यू से। Only a few customer come regularly to my shop. Next है fill in the blank on the proper tense. यहाँ पे टेंस कौन सा आना चाहिए? Neha dash to study now, Neha going to study, Neha is going to study, Neha will go to study या Neha shall to study now. इसका करेक्ट आंसर है option B, Neha is going to study now. James dash to market yesterday, went, is left, is going या गो। तो येस्टरडे बात हो रही है यहाँ पे, ठीक है, तो क्या होगा? पहले का ही होगा, पास्ट टेंस होगा यहाँ पे, तो वेंट होगा। ठीक है, James went to the market yesterday. Going तो फ्यूचर के लिए हो गया, लेफ्ट मतलब अभी थोड़ी देर पहले ही वो गया है, तो इसके हिसाब से वेंट सही होगा। 43, at the time tomorrow Jason dash in the Paris. इस टाइम पे जेसन अभी कल कहाँ होगा? पेरिस में होगा। तो कब की बात हो रही है? आगे की बात हो रही है। ठीक है, विल बी, वॉज, वर या शैल बी। तो यहाँ पे आएगा विल बी। ठीक है, will be in Paris tomorrow.
नेक्स्ट है forty four, when Diya got the call she dash in her office. Work, will be, was working, were working. इसका करेक्ट आंसर होगा was working. When Diya got the call she was working in her office. जब उसको फ़ोन आया तो अपने ऑफिस में काम कर रही थी। Forty five, she dash her entire childhood in woods. She will be her entire childhood in the wood. She spend, she spend, she shall be. तो यहाँ पे क्या होना चाहिए? She spend her entire childhood in woods. Spend मतलब खर्च करना होता है, स्पेंड मतलब वहाँ पे उसने बिताए, ठीक है। तो अपने उसने पूरा चाइल्डहुड जो था वुड्स में बिताया है, तो स्पेंड होगा टी वाला। Forty six, I like chicken dash not fish. And, since, but, for. तो ये क्या है? कंजंक्शंस है, दो जो सेंटेंस को जोड़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आना चाहिए बट, मुझे चिकन पसंद है पर मछली नहीं, तो इंग्लिश में बोलेंगे I like chicken but not fish. Forty seven, dash it's rain on Saturday I will not be able to drive. After, when, either, if. तो इसका करेक्ट आंसर होगा इफ़। अगर सैटरडे को, संडे को बारिश हुई तो मैं गाड़ी नहीं चला पाऊँगा, तो if it rains on Sunday I will not be able to drive. Next question number forty eight, I like both dog dash cats, also cats, but, and या इफ़। तो यहाँ पे होगा एंड, मुझे डॉग्स एंड कैट दोनों पसंद है, ठीक है। Next question number forty nine, the item on the sale in the local store dash not online. But, and, although या आर. तो होगा इसका but, the items are on sale in the local store but not online. Local store में वहाँ पे सेल मिल रही है लेकिन ऑनलाइन उस आइटम पे सेल नहीं मिल रही है, तो बट होगा यहाँ पे। Fifty, neither my mother dash my father will be able to attend the party on Sunday. Or, not, and या नॉर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option D, neither my mother nor my father will be able to attend the party on Sunday. तो ये थे फिफ्टी क्वेश्चंस इंग्लिश के। आप लोग प्लीज़ मुझे अपने मार्क्स कमेंट करके बताना कि आपके फिफ्टी आउट ऑफ कितने आए, और जो टोटल वन फिफ्टी में से आप वो भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो आप एडअप करके देख लेना कि आपके टोटल वन फिफ्टी में से कितने आ रहे हैं, और अभी आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपके फिफ्टी में से कितने आए।
Thanks for watching. Channel को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना ताकि जो नेक्स्ट वीडियो आए आपको पता चल जाए और आप सीरीज़ में उसको सॉल्व कर लो। अभी मैं कंटिन्यूसली डालते रहूँगी ताकि सबकी एक अच्छी प्रैक्टिस हो जाए टेस्ट से पहले। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग. इस वीडियो को प्लीज़ शेयर कर देना।